तो हेलो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में आप सभी का एक बर फिर से स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मेटाफोर्स सिस्टम के बारे में दोस्तो अगर आप इस सिस्टम में जॉइन होना चाहते हैं तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप इस सिस्टम में कितने लेवल से जॉइनिंग हो सकते हैं और आपके लिए कौन सा लेवल जॉइन करना अच्छा रहेगा दोस्तो अगर आप एक लेवल से जॉइनिंग करना चाहते हैं तो उसमें आपको कितने रुपे की income होगी और आप तीन लेवल के साथ start करना चाते हैं तो उसमें आपको कितने रुपे की income होगी और उसमें आपको कितने रुपे का investment होगा आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं दोस्तो मेटाफोर्स एक बहुती अच्छा और decentralized और trustable concept है दोस्तो इस सिस्टम से काफी लोग पैसा कमा रहे हैं और आप भी इस सिस्टम में जुड़कर बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हो दोस्तो इस सिस्टम से कोई भी ब्यक्ति जुड़कर पैसा कमा सकता है तब ही हम लोग इस सिस्टम के बारे में बात करते हैं क्योंकि हम लोग इस सिस्टम से पैसा कमा रहे हैं दोस्तो अगर इस सिस्टम से पैसा नहीं मिलता तो हम लोग इसमें काम क्यों करते तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले तो वीडियो को लाश्ट तक देखें ताकि आपको यह पिलान अच्छे से समझ में आ जाए दोस्तो अगर यह पिलान आपको ठीक से समझ में नहीं आता है एक बार में तो आप हमसे contact कर सकते हैं और दोस्तो अगर आपको यह plan समझ में आ जाता है अगर आप इस system में जूणना चाहते हैं तो फिर भी आप हमसे contact कर सकते हैं दोस्तो सबसे पहले बात कर लेते हैं Metaforz में joining investment के वारे में के दोस्तो आप इसमें कम से कम कितने सिलोट के साथ और कितने रुपे लगा कर इसमें ID लगा सकते हैं और जादे से जादे इसमें ID कितने रुपे की लगती है तो दोस्तो आपको बताते हैं Metaforz सिस्टम में कुल 12 सिलोट दिये गए हैं यानि की 12 level हैं और दोस्तो पहले level 5 dollar यानि की 5 die coin से start होता है दोस्तो आपको बताते हैं इस सिस्टम में die coin से join होती है जो की 1 die coin की कीमत 1 dollar के बरावर रहती है तो दोस्तो पहले level की कीमत 5 dollar है और जो सबसे last का है बार्मा level इसकी कीमत 10,240 dollar है तो दोस्तो अगर आप टोटल सभी से loto को एक साथ activate करते हैं तो इसकी कीमत 20,475 dollar के something होती है जो की 18,00,000 के something वैटती है और दोस्तो अगर आप पहले level से ID लगाना चाहते हैं तो यह आपकी 500,600 रुपे के something में ID लग जाती है जो की आपको 5 dollar के die coin लेने होंगे और something दो तीन आपके पास magic coin रहने चाहिए है जो आपके ballot में पढ़े रहेंगे जिससे आपकी ID लगवाई जाएगी दोस्तो अब अगर आप पहले level से और दूसरे level से ID लगाते हो तो इसमें क्या अंतर आता है इसमें कितनी earning होगी और आप पहले दूसरे और तीसरे level से ID लगाते हो तो इसमें आपको कितनी earning होगी अब आपको यह बदा देते हैं दोस्तो यह देखिए इसमें आपके शिलोट दो गिरूप में बाट दिये गए है देखिए जो पहला और दूसरा level है इसका नाम S6 है जिसमें आपको 6-6 गोले देखने के लिए मिल जाएंगे और जो तीसरा level है इसका नाम S3 है जिसमें आपको 3 गोले मिलेंगे यह टोटली वरकिंग सिलोट है अब दोस्तो जैसे आप पहले और दूसरे सिलोट को एक्टिवेट करते हो तो इसमें आपके 15 डोलर का investment होता है जो की something आपको 1415 रुपे में इसमें ID लग जाती है पहले और दूसरे level में अब दोस्तो जैसे आपने इसमें दो सिलोट एक्टिवेट करवा लिए है और आपको income किस प्रिकार से आएगी यह बता देते है अब यह देखिए जैसे आप मेटाफोर्स में दो लेवल से ID लगाते हो तो आपको दोनों में 6-6 गोले देखने के लिए मिल जाएंगे अब दोस्तो यह सिलोट वरकिंग और नोन वरकिंग दोनों प्रिकार से काम करते है यदि आप इसमें काम करते हैं फिर भी income आएगी और आप बिलबल भी काम नहीं करते हैं आपको इसमें फिर भी income आ सकती है अब दोस्तो कैसे आएगी यह देखिए जो उपर वाले दो गोले हैं दोस्तो अगर इन में किसी की ID लगती है तो इन गोलों की income आपको नहीं आएगी दोस्तो आप देख सकते हैं दोनों लेवल में जितने में भी X-X के निचान दिख रहे हैं अगर इन में किसी की भी ID लगती है दोस्तो अगर आप ID लगते हैं तब तो इन में आपकी ID आईगी अगर आप इन में ID नहीं लगते हैं तो आपके अप लाइन के द्वारा भी इन गोलों में ID अपने आप आ सकती है दोस्तो यह नोन बर्किंग से लोट है अगर वह किसी की ID लगाते हैं अपने नीचे तो दोस्तो वह ID आपके नीचे आएगी यह देखिए अगर दोस्तो पहले लेवल में वह ID आएगी तो आपको 5 डाई मिलेंगे और दूसरे लेवल में आएगी तो आपको 10 डाई यानि 10 डॉलर मिलेंगे और दोस्तो अगर दोनों लेवल में आती है तो आपको पंदरे डाई मिलेंगे दोस्तो जितने सिलोट के कीमत है आपको पूरी कीमत एक व्यक्ति से मिल जाएगी दोस्तो इसी पिरकार से अगर यह देखिए चौत्य वाले गोलें में आएगी तो आपको non working slot का look उठा सकते हो दोस्तो इस system से लाखो लोग dollar Prime के पैसा कमा रहे हैं और आप भी system में join होकर पैसा कमा सकते हो दोस्तो यह है तो हो गई 2 level की बात अगर आप 3 level से system को start करते हो तो आपको और वी ज़्याद़े income होने वाली है दोस्तो अब यह देखे हम आपको 3 level के बारे में बता देते हैं अब यह देखे दोस्तो मेटफोर सिस्टम की पावर दोस्तो जैसे आप इसमें अपने ID 3 level से स्टार करते हैं तो इसमें आपके 35 डाई का investment होगा यानि की 35 डॉलर का जो की इंडियन रूपीज में 3500 रुपे के लगवक की ID आपकी इसमें लग जाती है जिसमें आपके 3 लेवल एक्टिवेट हो जाते हैं अब दोस्तो जैसे ही आप इसमें अपने नीचे किसी ब्यक्ति को जोड़ते हो 3500 रुपे से तो यह देखिए अगर उसकी ID भी 3 लेवल से लगी है तो आपके नीचे तीनों लेवल में गोलों में उसकी ID लगेगी यह देखिए पहले लेवल में जो पहला वाला गोला है जिसमें X का निसान है इसमें उसके ID आकर लगेगी और इसकी इंकम अपलाइन किरोस लाइन कहीं भी जा सकती है और दोस्तों दूसरे वाले गूले में यह देखिये जो पहला गूला है, दूसरे वाले सिलॉट में जो पहला गूला है, इसमें भी एक्सक निसान है, इसमें ID लगेगी तो इसके इंकम कहीं भी जा सकती है अब दोस्तो जो लेवल 3 है S3 इसमें देखिए पहले वाले गोले में आईडी लगेगी जिसकी इंकम आपको मिलेगी और दोस्तो ये है 20 डॉलर का सिलोट है और 20 का 20 डॉलर आपके विलेट में एक मिनट के अंदर आ जाएंगे दोस्तो इस सिस्टम में ये नहीं है किया रात को 12 बज़े के बाद या कल होने के बाद 24 गंटे के बाद आपको इंकम आईगी जैसे ही आप आईडी लगाएंगे तो एक मिनट से पहले ही आपके विलेट में 20 डॉलर आ जाएंगे और दोस्तो अगर आप तीन लेबल से आईडी एक्किवेट करते हैं तो इसमें आपको ये वेनिपिट भी मिलता है दोस्तो जो आपके पहले और दूसरे नोन वर्किंग वाले सिलोट हैं इसमें आपको फिर भी नोन वर्किंग मिलती रहेगी दोस्तो अगर आप पहले और तो आपको Non-Working ही मिलेगी और आपका Working वाला सिलोट एक्टिवेट नहीं है तो आपको Working नहीं मिलेगी लेकिन दोस्तो अगर आपको Working और Non-Working अच्छे income लेनी है और बड़े income लेनी है तो तीनों सिलोटों के साथ ID लगाईए और आपको Working और Non-Working दोनों मिलेगी दोस्तो यह देखिए Working income तो आपको हर वार S3 में से मिलती रहेगी और पहले और दूसरे सिलोट जो है S6 इसमें से आपको Working और Non-Working दोनों इंकम मिलेगी तो दोस्तो यह देखिए जैसे आपको दूसरी ID लगाते हैं 35,000 रुपए से यानि 35 ڈाई से तो यह देखिए आपके पहले वाले सिलोट में दूसरे गोले माँडी लगेगी जिसमें X लिका हुआ है और X6 का दूसरा सिलोट है यह देखिए इसमें दूसरे गोले मांडी लगेगी इसमें इसमें X का निशान है और दोस्तो इसमें देखिए तीसरे लेवल में तीसरे सिलोट में इसमें भी दूसरे वाले गोले में आगर आईडी लगेगी जिसकी इंकम 20 डॉलर फिर आपको मिल जाएंगे तो तो फ्रेंट्स आप इस सिस्टम से कितनी भी आर्णिंग कर सकते हो और सभी आर्री आअपको डॉलर में मिलेगी अब दोस्तो जैसे आप दो आईडी लगा देते हो और फिर इसमें काम नहीं कर पाते हो तो यह देखिए जो पहले और दूसरे लेवल हैं दोस्तो इन में आपके पहले दो गोलो में ID लग चुकी है अब दोस्तो जो दो बंदे आपने जोड़े हैं अगर बहे बंदे भी ID लगाएंगे अपने नीचे तो आपको उनसे भी इंकम मिलेगी दोस्तो जैसे वो अपने नीचे ID लगाएंगे तो यह देखिए ID तो उनके नीचे ही लगेगी पर उनके चो डॉलर हैं सिलोट के वो आपको मिलेगे दोस्तों वह कैसे मिलेंगे यह देखिए जब वह पहली पहली या दूसरी दूसरी ID लगाएंगे तो यह देखिए उनके पहले X वाले सिलोट भरे जाएंगे जिनमें पहले और दूसरे सिलोट में XX लिखा हुआ है पहले यह भरे जाएंगे अब दोस्तो जो X लिखा हुआ इन सिलोटों की income खुद को तो मिलती नहीं है यानि कि जो आपके नीचे है अगर उसके X वाले सिलोट बरे जाएंगे उस व्यक्ति को तो income मिलेगी नहीं तो उसके सिलोट की income कहा जाएगी तो दोस्तो आपके नीचे वाले गोले में ID लगेगी उनकी तो यह गोले आपको income आपको मिल जाएगी तो दोस्तो इस पिरकार से आपको downline से भी income आती है दोस्तो इस सिस्टम में आपको downline, apply and crossline हर पिरकार से आपको इसमें income मिलती है और दोस्तो आप इसमें बहुत यह अच्छी earning dollar में कर सकते हैं तो दोस्तो अगर आपको यह वीडियो समझ में आई हो तो दोस्तो इस वीडियो को like कीजिए और हमारे चैनल को subscribe कर लेजिए दोस्तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही तो आप मिलते हैं अगले एक और नई वीडियो में दोस्तो अगर आपको इस प्लान में जोईन होना है तो आप हमसे contact कर सकते हैं